हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Navodit Study में। आज के टॉपिक के अंतर्गत हम बात करेंगे कि यूरोपीय कंपनियों के बीच जो संघर्ष हुआ, इसके पहले मैंने आधुनिक भारत के छः पार्ट किए हैं, ये सातवें नंबर का है। इसमें बात होगी कि जो पुर्तगाली, डच, डेनिश, अंग्रेज, फ्रांसीसी फ्रांसीसी ये सब जो आते हैं, ये अपने व्यापारिक एकाधिकार स्थापित करने की वजह से इनमें आपसी संघर्ष होने लगता है। ठीक है, आपस में भी संघर्ष होता है और उसके बाद राजनीतिक इच्छा शक्ति जागृत होने के बाद भारतीय राज्यों से भी संघर्ष की स्थिति पैदा हो जाती है। जैसे जैसे राजनीतिक इच्छा शक्ति बढ़ती है, हस्तक्षेप बढ़ता है, भारतीय रियासतों में हस्तक्षेप बढ़ता है, ये संघर्ष की स्थिति बढ़ती चली जाती है। तो इन सब मुद्दों पे हम बात करने वाले हैं। ओके, तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कि जो आने का क्रम है, पुर्तगाली, डच, अंग्रेज, डेनिश व फ्रांसीसी। ये तो मैं बार बार बता रहा हूँ सभी लेसन में। ठीक है, पुर्तगाली, डच, अंग्रेज, डेनिश व फ्रांसीसी, ये आने का क्रम है। इसके बाद क्या होता है कि प्रारंभ में जब ये कंपनियां आती हैं तो इनका उद्देश्य क्या होता है, सिर्फ व्यापार करना, क्योंकि यहाँ से जो चीज़ें ले जाते थे और यूरोप में बेचते थे उससे बहुत अधिक कई गुना लाभ मिलता था। तो इनका प्रारंभिक उद्देश्य यहाँ पे व्यापार करना था और इसी उद्देश्य से इनका गठन भी हुआ था। व्यापारिक उद्देश्य से ही वे जो ईस्ट इंडिया नाम से, मतलब पूर्वी देशों के साथ व्यापार करने के लिए इनका गठन किया गया था। लेकिन क्या होता है, जब यहाँ आते हैं तो यहाँ यूरोपीय यूरोप भी यूरोपीय बहुत सारे आ जाते हैं, इसके अलावा भी अरबी व्यापारी। तो कहने का मतलब पुर्तगाल, डच, अंग्रेज, डेनिश, अरबी, कई अन्य देशों के व्यापारी यहाँ पे रहते हैं। तो अब यहाँ यहाँ व्यापार करने का फ़ायदा भी ज़्यादा है। तो इससे क्या होगा कि व्यापार हेतु एकाधिकार प्राप्त करने की लालसा पैदा होगी कि सिर्फ हम और हम ही व्यापार में एकाधिकार कर लें। इससे क्या होगा, संघर्ष की स्थिति होगी। भारतीय राज्यों की आपसी ईर्ष्या एवं धन लोलुपता भी, कहने का मतलब है कि और ये जो पुर्तगाली या कोई भी है, जो भी यूरोपीय कंपनियां आई हैं, वो क्या देखेंगी कि भारतीय राज्य आपसी में आपस में ईर्ष्या रखते हैं, ठीक है, और उनको पैसा पैसे का लालच देके, किराया देके उनसे मतलब फ़ायदा निकाला जा सकता है। और क्या होगा कि 18वीं शताब्दी तक मुगल शक्ति भी कमज़ोर हो चुकी होगी। कहने का मतलब 1707 में जब औरंगजेब की मृत्यु हो जाती है, उसके बाद क्या ऐसा कोई शासक नहीं होता जो पूरे मुगल साम्राज्य को आपस में समेटे रखता। तो इसका रिजल्ट क्या होगा कि मुगल साम्राज्य भी टूटकर छोटे-छोटे राज्यों में बट जाएगा, जिससे अब कोई एक बड़ी सत्ता नहीं रहेगी जो पूरे देश को एकजुट किए रहे। तो जब आपस में बटेंगे, छोटे-छोटे राज्य होंगे तो वो कमज़ोर होंगे और इन कमज़ोर राज्यों का फायदा किनको मिलेगा? जो यूरोपीय शक्तियाँ भारत में व्यापार के लिए आई थी, इनको इसका फायदा मिलना शुरू हो जाएगा। कहने का मतलब ये मैं जो बता रहा हूँ, एक इंट्रोडक्शन बता रहा हूँ कि किस प्रकार से इनको भारत में व्यापार के नाम से राजनीतिक हस्तक्षेप बढ़ाना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो एक ये हो गया कि मुगल शक्ति का कमजोर होना, पतन होना, किसी भी केंद्रीय शक्ति का अभाव। कहने का मतलब वही, जैसे औरंगजेब था तो पूरे मुगल साम्राज्य को समेटे था, तो इसका विघटन, इससे छोटे-छोटे राज्य स्वतंत्र नहीं हो पा रहे थे। अब ये स्वतंत्र होंगे तो ऐसी कोई केंद्रीय सत्ता नहीं बचेगी जो पूरे राज्यों को एकजुट बनाए रखे, तो इसका भी फायदा मिलेगा यूरोपीय कंपनियों को। इन सब का परिणाम क्या होगा कि इनके लिए एक अच्छा अवसर मिलेगा। कमजोर शासक क्षेत्रीय भिन्नता की वजह से वो एक दूसरे को सपोर्ट भी नहीं करेंगे, यानी राजनीतिक रूप से वो सक्षम भी नहीं है, एक दूसरे को सपोर्ट भी नहीं करते, आपसी ईर्ष्या भी रखते हैं और लालची भी है। तो इसका फ़ायदा उठाएँगे अंग्रेज और अपने साम्राज्य का बीजारोपण करेंगे। जहां वो सिर्फ एक व्यापार कंपनी के रूप में आए थे, धीरे धीरे करके राजनीतिक हस्तक्षेप करेंगे, दीवानी अधिकार प्राप्त करेंगे और धीरे धीरे करके भारत में शासन करना स्टार्ट कर देंगे और 200 साल तक बने रहेंगे। ये है कुल मिला के शुरुआती दौर का कि कैसे भारत में एक व्यापारिक कंपनी आके भारत में शासन कैसे शुरू करती है। तो उसका ये एक तरह से इंट्रोडक्शन है, ठीक है। उसके बाद हम बात करें कि चतुर्भुजी संघर्ष, ये शब्द यदि कभी आता है तो आप इसके बारे में जानिए। चतुर्भुजी मतलब चार होंगे, यानी पुर्तगाली, डच, ब्रिटिश एवं फ्रांसीसी। इनके बीच क्या होगा, व्यापारिक एकाधिकार करने के लिए कि हम ज़्यादा से ज़्यादा क्षेत्र पे व्यापार करें, दूसरों को अपने इस क्षेत्र से भगाएं। इसका रिजल्ट क्या होगा कि इनमें आपसी संघर्ष होगा। तो इन चारों के बीच, पुर्तगाल, डच, ब्रिटिश और फ्रांसीसी, इन चारों के बीच जो व्यापारिक एकाधिकार को लेकर संघर्ष होता है उसको चतुर्भुजी संघर्ष कहते हैं, ठीक है। अंग्रेजों को इसमें सफलता मिलती है, बाकी कंपनियां भारतीय व्यापार से बाहर हो जाती हैं, चाहे वो पुर्तगाली हो, डच हो, डेनिश हो, फ्रेंच हो, सभी बाहर हो जाते हैं। इसका कारण भी है, जैसे मैं पुर्तगालियों के पतन की बात करूं तो जो मैंने आधुनिक भारत का भाग दो या तीन, उसमें पुर्तगालियों के पतन के बारे में बहुत अच्छे से बताया है। यदि कभी क्वेश्चन भी आता है तो आप लिख सकते हो। फिर भी यहाँ शॉर्ट में बताता हूँ कि जैसे पुर्तगाली क्या है, भारतीय समाज में हस्तक्षेप करने लगे थे। जैसे पुर्तगाली का जो वायसराय अल्बुकर्क, वो क्या बोलता है कि भारतीय महिलाओं से शादी करो ताकि यहाँ स्थायी बस्तियाँ बनेंगी और पुर्तगालियों की संख्या भी बढ़ेगी। इसका परिणाम क्या होता है कि मुगल और मराठा इसे भारतीय समाज में हस्तक्षेप मानेंगे और इनका विरोध करेंगे और संघर्ष की स्थिति पैदा हो जाएगी। दूसरा, इनकी जो धार्मिक असहिष्णुता की नीति है पुर्तगालियों को, ये भी उनके पतन का कारण बनती है। साथ ही इनकी जो व्यापारिक नीति है समुद्र में एकाधिकार करना, उससे क्या होता है, वो भी एक व्यापारियों के बीच संघर्ष का कारण बनती है। इसके अलावा इनके पास उतनी अच्छी सेना, सैन्य शक्ति नहीं होती, नौसेना शक्ति नहीं होती जितनी अच्छी अंग्रेज़ों के पास होती है। तो ये कुछ ऐसी परिस्थितियाँ हैं जो पुर्तगालियों के पतन का कारण बनती हैं। इसी प्रकार डच, फ्रांसीसी, ये सब ब्रिटिश की नीतियों का, ब्रिटिश शासन का, व्यापारिक कंपनियों का भी ये सामना नहीं कर पाते हैं और ये पतन हो जाते हैं या छोड़ के भारत से व्यापार चले जाते हैं। तो लास्ट में बचेगा ब्रिटिश। तो अंग्रेज़ों को सफलता मिलती है। इसके बाद अंग्रेज़ों ने भारतीय राज्यों में क्रमशः बंगाल, मैसूर, मराठा एवं सिख आदि को जीतना। पहले क्या करेंगे, व्यापारिक एकाधिकार यानी कंपनियों को बाहर भगाएँगे। जो अन्य मतलब अंग्रेजों, अंग्रेज क्या करेंगे, जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया के अलावा अन्य जो कंपनियां हैं पहले उनको भगाएंगे, व्यापारिक एकाधिकार करेंगे। जब व्यापारिक एकाधिकार हो जाएगा तो उसके बाद राजनैतिक हस्तक्षेप करके बंगाल, मैसूर, मराठा और सिख इन छोटे-छोटे राज्यों को वो जीत लेंगे। अठारह सौ सत्तावन तक अपनी रणनीति और युद्धों से अंग्रेजों ने संपूर्ण भारत पर अधिकार कर लिया है, कर लेते हैं। ठीक है, तो ये इनकी इच्छा शक्ति जो एक व्यापारिक से राजनैतिक में चेंज हुई। यूरोपीय कंपनियों के बीच जो संघर्ष होता है, यूरोपीय कंपनियों के बीच जो संघर्ष होता है, भारत आने वाली यूरोपीय कंपनियों में पुर्तगाली व डच कंपनियां व्यापारिक व रा-, राजनैतिक प्रतिस्पर्धा में पहले से परास्त हो गई। कहने का मतलब जो पुर्तगाली और डच हैं इन्होंने ज़्यादा परेशान नहीं हुआ और जैसे ये अंग्रेज़ों से संघर्ष करने में सक्षम नहीं हुए, ये व्यापारिक राजनीतिक प्रतिस्पर्धा करने में सक्षम नहीं रहे और इनका पतन हो गया। उसके, इसके अलावा जो एक और बची डेनिश, डेनिश क्या है, 1775 में अपनी, 45 में, 1745 में अपनी सारी संपत्ति क्या करते हैं, ब्रिटिश को ही बेच के चले जाते हैं। ठीक है, देखिए पुर्तगाली और डच ये प्रतिस्पर्धा नहीं कर पाए, ब्रिटिश के सामने, उनकी सेना के सामने, उनके तौर तरीके के सामने नहीं टिके। डेनिश क्या है, इनने तो पूरी संपत्ति ब्रिटिश को बेच दी, दो हो गए, तीन हो गए। और जो फ्रांसीसी है ये क्या करेंगे, कुछ हद तक संघर्ष करने की कोशिश करते हैं। तो इसी का परिणाम होता है कि युद्ध होते हैं, कर्नाटक युद्ध होते हैं, तो उनको हम पढ़ेंगे प्रथम, द्वितीय और तृतीय कर्नाटक युद्ध। ठीक है, तो अब ब्रिटिश और फ्रांस कंपनियां ही बची थी, बाकी ये तो चली गई, जिनके पास पर्याप्त व्यापारिक एकाधिकार थे। ठीक है, दोनों दो ही बची, बाकी यूरोपीय कंपनियां चली गई। अब क्या होगा, इनमें राजनीतिक इच्छा शक्ति जागृत होगी और फिर इनमें भी ये भारतीय राज्यों में हस्तक्षेप करना भी शुरू करेंगे और आपस में संघर्ष होगा और फिर कर्नाटक युद्ध की शुरुआत होगी।
तो अगला है हमारा टॉपिक आंग्ल फ्रांसीसी संघर्ष। ठीक है, केवल दो ही शक्तियाँ बची हैं, बाकी पुर्तगाल, डच और डेनिश जा चुके हैं, अब बचे हैं भारत में अंग्रेज और फ्रांसीसी। अब इनमें देखना है कि कितनी देर तक कौन टिकता है और आखिरी में फ्रांसीसी भी हार जाएँगे और अंग्रेज बचेंगे। तो ये कुल मिला के पूरा शुरुआती दौर है। ब्रिटिश और फ्रेंच कंपनियों में व्यापारिक प्रतिस्पर्धा और राजनीतिक संघर्ष होना स्वाभाविक था। ठीक है, दोनों में राजनीतिक और व्यापारिक दोनों प्रतिस्पर्धा स्वाभाविक थी। क्यों? क्योंकि अब केवल यही भर बचे थे भारत में यूरोपीय कंपनियों में। इन प्रतिस्पर्धाओं के चलते दोनों कंपनियों के मध्य तीन युद्ध हुए, जिन्हें कर्नाटक युद्ध कहते हैं। कभी जैसे मैं M P P S C mains की बात करूं तो इसमें ऐसे तीन नंबर में शब्द आ जाता है, सिर्फ लिख के आ जाएगा कर्नाटक युद्ध। तो आपको बोलना है, बताना है कि ब्रिटिश और फ्रांसीसी कंपनियों के बीच राजनीतिक और व्यापारिक एकाधिकार को लेकर जो संघर्ष हुए, जो युद्ध हुए, वो कर्नाटक युद्ध के नाम से जाने जाते हैं। इनकी कुल संख्या तीन है, तीन कर्नाटक युद्ध हुए हैं अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच। जैसे इनके बारे में मैंने समरी लिखी है। प्रथम कर्नाटक युद्ध जिस जो सत्रह सौ छियालीस से अड़तालीस तक चला, इसका दूसरा नाम सेंट टोमे का युद्ध भी है। यदि सेंट टोमे का युद्ध पूछता है तो आपको प्रथम कर्नाटक युद्ध में ही टिक करना होगा। और इन युद्धों की जो समाप्ति होती है किसी न किसी समझौते संधि के तहत होगी। तो प्रथम युद्ध जो समाप्त हुआ एक्स ला सैपेल की संधि के बाद 1748 में संधि हुई और ये, ये प्रथम युद्ध समाप्त हुआ। दूसरा युद्ध जो है कर्नाटक का दूसरा युद्ध उनचास से चौवन तक चला और इसकी समाप्ति पांडिचेरी संधि के बाद होती है, द्वितीय कर्नाटक युद्ध की। और तीसरा कर्नाटक युद्ध जो है अंठावन से तिरसठ चला और पेरिस की संधि के साथ इसका समाप्ति होती है। ठीक है, तो अब इनके बारे में एक एक करके डिटेल से हम करेंगे। ओके, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही शेयर भी करें, लाइक और शेयर, ओके, और कमेंट करके।